नमस्कार फ्रेंड्स, बीपीएससी इन दिनों सुधार के एक ऐसे दौर से गुजर रहा है जहां हर कुछ दिनों पे स्टूडेंट के हित में एक अच्छे निर्णय लिए जा रहे हैं और इन सब का श्रेय कहीं ना कहीं बीपीएससी के वर्तमान Chairman अतुल सर को जाता है। चाहे जो कुछ भी कहें, जब से अतुल सर ने बीपीएससी का Chairman पद संभाला है, क्या कमाल का काम किया है, पूरी तरह से बीपीएससी में बदलाव ला दिया है। जो इनका टारगेट है कि बीपीएससी को बिल्कुल छात्रों के हितकर बना देना, शायद अब ये वो ऐसा कर पाने में काफ़ी हद तक सफल भी हुए हैं। इन्होंने अब तक बीपीएससी में अलग-अलग स्तरों पे, एग्जाम्स के डिफरेंट लेयर पे बहुत ही अच्छा काम किया है। तो हम बात करते हैं कुछ ऐसे बदलाव जो बीपीएससी में अब तक किए जा चुके हैं। सबसे पहले प्रीलिम्स परीक्षा की बात की जाए तो बहुत दिनों से कैंडिडेट्स की मांग थी कि बीपीएससी में निगेटिव मार्किंग का कॉन्सेप्ट होना चाहिए और दूसरा मांग था कि जो ऑप्शन ई है, मोर देन वन और नन ऑफ these, ये ऑप्शन रिमूव करना चाहिए। तो इस पर Chairman sir के द्वारा एक कमेटी गठित किया गया और ये निर्णय लिया गया कि निगेटिव मार्किंग सिक्सटी एट्थ बीपीएससी से लागू हो जाएगा। इसके अलावा ऑप्शन ई हटाने का जहाँ तक बात है तो इसके लिए Chairman sir ने कहा है कि सिक्सटी नाइन्थ बीपीएससी से ऑप्शन ई रिमूव कर दिए जाएंगे। तो ये बात हुई प्रीलिम्स एग्जाम में। दूसरा, प्रीलिम्स में एक और अच्छी चीज़ यही है कि पहले प्रीलिम्स का रिजल्ट आने के बाद पीटी का फाइनल आंसर की जारी किया जाता था। तो इससे विवाद ये आता था कि फाइनल आंसर की में अगर कोई किसी सवाल का जवाब गलत है तो उसको चैलेंज करना थोड़ा मुश्किल होता था। इस बात को ध्यान में रखते हुए Chairman ने यह निर्णय लिया कि सबसे पहले एक आंसर की लाएंगे, ऑप्शनल आंसर की, जिसमें कुछ दिनों का समय मिलेगा स्टूडेंट को कि जिनको किसी तरह का कोई ऑब्जेक्शन है तो वो ऑब्जेक्शन कर सकते हैं, उसका प्रूफ दे सकते हैं। फिर एक फाइनल आंसर की जारी किया गया। तो हाल ही में वो फाइनल आंसर की जारी कर दिया गया था। उसके बाद भी स्टूडेंट से ये मांगा गया कि अगर आपको किसी सवाल में कोई आपत्ति है तो आप ज़रूर बताएं। सोलह मार्च को उसका डेट था जिस दिन उन्हें जाकर प्रूफ के साथ दिखाना था कि हाँ, इस तरह का इस सवाल में ये प्रॉब्लम है। लेकिन फाइनली बीपीएससी ने किसी तरह का कोई चेंज नहीं किया है फाइनल आंसर की में। और आज यानी अठारह मार्च का अपडेट ये है कि बीपीएससी के द्वारा प्रेस रिलीज इशू कर दिया गया है, जिसमें ये बताया गया नोटिस में कि किसी तरह का कोई चेंज नहीं है फाइनल आंसर की में।
अगर हम बात करें मेंस का, तो मेंस में छात्रों की बहुत दिनों से मांग थी कि ऑप्शनल पेपर में स्केलिंग किया जाए या नॉर्मलाइजेशन किया जाए, क्योंकि ऑप्शनल में कुछ लोगों का मार्क्स बहुत ही अच्छा आता है, कुछ लोगों का मार्क्स बहुत ही कम आ रहा था। इसका मुख्य वजह था ऑप्शनल का डिफरेंट नेचर होना। ह्यूमैनिटीज में कई ऐसे सब्जेक्ट हैं जिसमें बहुत कम स्कोर हो पाता है। यहीं बात करें साइंस स्ट्रीम में तो कुछ ऐसे सब्जेक्ट हैं जिसमें काफ़ी हाई स्कोर हो जा रहा था। तो यहाँ पे लोगों को लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल पा रहा था। तो इस बात को लेके छात्रों ने जब Atul Prasad सर से ये बात की तो उन्होंने इस पर आश्वासन दिया था कि हम इस पर ज़रूर विचार करेंगे, और फाइनली उन्होंने निर्णय लिया कि ऑप्शनल को क्वालिफाइंग किया जाएगा, इसके बदले एक एसे का पेपर होगा, जो एसे सभी के लिए कॉमन है। तो अब छात्रों में ये बात नहीं रह जाएगी कि आप ह्यूमैनिटीज़ को ज़्यादा मार्क्स दे रहे हो या साइंस को ज़्यादा मार्क्स दे रहे हो, इस तरह का कोई सवाल नहीं रह जाएगा। इसी स्टेप में अगर बात की जाए कि लगातार सुधार की प्रक्रिया में, तो बीपीएससी के Chairman sir के द्वारा बताया गया है कि BPSC इंटरव्यू में एक बहुत ही अच्छा बदलाव किया गया है। छात्रों के हित में बहुत ही बेहतर फैसला बीपीएससी के Chairman के द्वारा, और छात्रों को इसके लिए bpsc Chairman sir को छात्र धन्यवाद करेंगे कि उन्होंने इतना अच्छा फैसला लिया है। जैसा कि हम जानते हैं कि बीपीएससी के Chairman sir इस समय काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हैं ट्विटर पे, वो लगातार स्टूडेंट को कई तरह की मोटिवेशनल बातें भी बताते रहते हैं। इसके अलावा बीपीएससी में जो कुछ आउटपुट निकल के आ रहा है, यानी जो कुछ नए निर्णय लिए जा रहे हैं बीपीएससी के, उसे Chairman sir ट्विटर पे पोस्ट के माध्यम से बताते हैं। काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है ट्विटर पे। शायद ही इनसे पहले कोई ऐसा Chairman हो जो ट्विटर पे इतना एक्टिव रहा हो। लगातार ट्विटर पे पोस्ट करते रहते हैं और ये नई नई जानकारियाँ देते हैं। इसके अलावा स्टूडेंट्स को कई तरह से मोटिवेट भी करते हैं। इसी स्टेप में उनके द्वारा आज एक ट्वीट किया गया है BPSC इंटरव्यू को लेकर। तो आइए देखते हैं कि आखिर इन्होंने ट्विटर के माध्यम से क्या कुछ बताया। तो आज 18 मार्च को इनके द्वारा ट्वीट किया गया है सत्रह बज के तेईस मिनट में। देखिए, sometimes candidates get very high और very low marks in interview, यानी कई बार ऐसा होता है कि कुछ स्टूडेंट को बहुत अच्छा मार्क्स आते हैं इंटरव्यू में और कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्हें बहुत कम मार्क्स आ जाता है। This becomes the decisive factor in their results. अब जैसा कि हम जानते हैं कि इंटरव्यू 120 मार्क्स का है और मेरिट में काउंट होना है, तो जिनके ज़्यादा मार्क्स आ जाएंगे ऑब्वियसली उनका मेरिट में अच्छा मार्क्स आने का संभावना होगा।
क्योंकि ये एक कंपनसेटिंग फैक्टर का भी काम करता है। सपोज कीजिए कि कोई कैंडिडेट जिसका मेंस में थोड़ा कम मार्क्स आया लेकिन इंटरव्यू में अगर काफ़ी अच्छा मार्क्स आ गया है तो ओवरऑल मार्क्स उनका अच्छा हो जाएगा। तो इसीलिए Chairman sir कह रहे हैं कि कई लोगों को बहुत ज़्यादा मार्क्स आता है, कई लोगों को बहुत कम मार्क्स आता है। अब ये मार्क्स तो बहुत ही निर्णायक भूमिका निभाते हैं मेरिट लिस्ट में, यानी उनका रिजल्ट देने में। तो यहाँ पे fairness कैसे लाई जाए, क्योंकि यहाँ पे ही सवाल उठता है, कई लोग पक्षपात का आरोप लगाते हैं बीपीएससी पे या और भी तरह तरह के आरोप लगातार लगते रहे हैं। सिर्फ बीपीएससी की बात नहीं, अलग अलग कई कमीशंस पे ये आरोप लगते रहते हैं जहाँ भी इंटरव्यू होता है कि इंटरव्यू में इस तरह का लिया जाता है, ऐसे धांधली होता है, वो धांधली होता है, कई आरोप लगते हैं। तो इसी बात को इन्होंने हाईलाइट किया है कि इन ऑल fairness, यानी कोई भी पक्षपात का आरोप न लगाएं। Now BPSC interview board has to explain और justify giving such very high और low marks of every such candidate. Chairman sir ने ये साफ साफ कहा है कि अब बीपीएससी ने यह निर्णय लिया है कि इंटरव्यू बोर्ड जो होगा उन्हें ये पूरी तरह से एक्सप्लेन करके बताना होगा कि हमने किसी कैंडिडेट को बहुत ज़्यादा मार्क्स क्यों दिया है या किसी को कम मार्क्स दिया तो क्यों दिया। सपोज कीजिए दो कैंडिडेट हैं, ए और बी। अगर ए को इन्होंने 90 मार्क्स दिए हैं और बी को सपोज कीजिए 60 मार्क्स दिया, तो इन्हें बताना होगा कि आखिर ए को 90 क्यों दिए, ऐसा क्या बात थी कैंडिडेट ए में कि उन्हें 90 मार्क्स हमने दिए, और ऐसा क्या नहीं था कैंडिडेट बी में जिससे उसे कम मार्क्स यानी 60 मार्क्स मिले। तो ये एक्सप्लेनेशन जब आएगा तो कहीं ना कहीं इससे fairness बढ़ेगा, यानी धांधली की जो बातें होती है, लगातार आरोप लगते रहता है, इस पे कंट्रोल हो जाएगा, क्योंकि अब जस्टिफाई करना होगा। ठीक उसी तरह से जैसे आपने देखा है कि बीपीएससी सिक्सटी एट्थ प्रीलिम्स का जो आंसर की जारी किया गया है, तो पहले की तरह सिर्फ ये नहीं किया गया कि किसी ऑप्शन का ऑप्शन ए आंसर सही है, सपोज कीजिए क्वेश्चन वन तो इसका आंसर ए, इस तरह से केवल नहीं बताया गया, इसके साथ प्रॉपर एक्सप्लेनेशन दिया गया रिमार्क्स में कि आखिर ये आंसर क्यों होगा, क्या वजह है कि हम इसका आंसर ए ले रहे हैं। तो इससे क्या होता है कि स्टूडेंट को क्लियर हो जाता है कि आखिर इस तरह की गलती हमसे हुई थी। सो फ्रेंड्स, ये था आज के वीडियो बनाने का मुख्य उद्देश्य। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, आप अपनी राय कमेंट में रख सकते हैं। इसके अलावा आप अपने दोस्तों के साथ इसे ज़रूर शेयर करें।